हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-01 प्राचीन और मध्ययुगीन समाज का यूनिट दो पढ़ने जा रहे हैं। दोस्तों, आज के इस यूनिट के अंदर में हम ये जानेंगे कि कौन-कौन से लेसन इस यूनिट के अंदर में आते हैं, किस तरह के टॉपिक्स इस यूनिट के अंदर में हैं, क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं और क्वेश्चन पूछे जाने का पैटर्न क्या होगा Exam में और उनका आंसर हम कैसे लिख सकते हैं। तो ये इन, इन बिंदुओं पे हम बात करेंगे। शॉर्ट वीडियो है, समझ में आएगा और इजीली हम खत्म करेंगे। कल Exam भी आपका, तो अच्छे से थोड़ा सा प्रिपरेशन हो जाएगा और माइंड में टॉपिक्स रहेंगे कि हाँ ये टॉपिक इस यूनिट में से लिया गया, तो आप उसको पढ़ भी सकते हो थोड़ा सा टाइम देकर। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो। दोस्तों, एक सजेशन भी रहेगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले, अगर आप MA History MHI-01 के लिए तैयारी कर रहे हो अपने पेपर के लिए, तो The e nub पर दो सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो MHI-01 के लिए डली हुई है, आप उसको जरूर देखें, जिससे आपका Exam अच्छे से हो सकता है। पहली वीडियो हैगा जिसके अंदर में हम बात करते हैं लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की, पूरा सॉल्व करवाया हुआ है। मैं दावा कर सकता हूं कि अगर आप इस वीडियो को प्रॉपर देखते हो, सही से समझते हो, अपना वर्क करते हो जो भी मैंने वहाँ पे बताया है, तो आपका 95% जो syllabus है कवर हो जाएगा। और दूसरी जो वीडियो है all important topic of your book का हैगा, जिसमें जितने भी टॉपिक्स आपके बुक में से हैं वो सारा उठाया गया वहाँ से। दस साल के क्वेश्चन पेपर पर रिसर्च करके सारे टॉपिक्स निकाले गए हैं, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं, उसको आप देख सकते हैं। चलिए आज का हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। यूनिट टू, कांस्य युगीन सभ्यता। अब कांस्य युगीन मतलब होता क्या है, जहां पे हम कांस्य का यूज कर रहे हैं। देखो अभी ऊपर वाली जो हमने यूनिट फर्स्ट पढ़ा, यूनिट फर्स्ट के अंदर में हमने पढ़ा कि पत्थर का किस तरह से हम औजार बना रहे हैं। अब धीरे धीरे विकसित हुआ, वहाँ पे हम कांस्य युगीन सभ्यता की ओर बढ़े, थोड़ा सा अपने औजार बनाने के तरीकों में चेंज हुआ, अलग अलग तरह के मटेरियल यूज़ कर रहे, कांस्य का यूज़ कर रहे, तांबे का यूज़ कर रहे, लोहे का यूज़ कर रहे, ठीक है, अलग अलग तरह की चीज़ें यूज़ होने लग रही है। तो वहाँ से हम थोड़ा सा विकास कर रहे हैं, आगे हम बढ़ रहे हैं, ठीक है। अब देखो नवपाषाण काल चल रहा है। नवपाषाण काल के बाद आपको ना आ जाता है कांस्य युगीन सभ्यता के बारे में, जहाँ पे हमारा पहला चैप्टर आता है, छठा चैप्टर, आरंभिक सभ्यताओं का सांस्कृतिक प्राकृतिक परिवेश, ठीक है। अब इस चैप्टर के अंदर में नॉर्मली हम बात करते हैं मिस्र और मेसोपोटामिया की सभ्यताओं के बारे में। मिस्र की सभ्यता किस प्रकार से है, ठीक है, किस तरह से वो फैला, मेसोपोटामिया की सभ्यता का विस्तार किस प्रकार से हुआ और उनकी कृषि परिवेश किस प्रकार का, ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है, ठीक है, कि मिस्र और मेसोपोटामिया का तुलनात्मक परिचय दीजिए कृषि परिवेश का। कृषि परिवेश मतलब क्या, खेती बाड़ी का। तो मिस्र का देखोगे तो मिस्र क्या है, नील नदी के किनारे बसी हुई है टोटल, ठीक है। तो वहाँ पे कृषि परिवेश बड़ा अच्छा देख माना जाता है एक तरह से, ठीक है। वहाँ पे ज़मीन जो है मरुस्थली भी है, बट थोड़ा बहुत आपका नील नदी के कारण से नील नदी के जो आसपास का एरिया है वो बहुत ज़्यादा उपजाऊ मानी जाती है। पर आप मेसोपोटामिया की बात करोगे तो मेसोपोटामिया घनिष्ठ आबादी वाला क्षेत्र तो है, पर उसके आबादी वाला क्षेत्र दूर दूर इलाकों में फैले हुए हैं, ठीक है। जो ज़्यादातर इलाका है वो मरुस्थली है, ठीक है, रेतीला है, तो वहाँ पर खेती बाड़ी होना बहुत ज़्यादा इम्पॉसिबल जैसा रहता है। तो यहाँ पे इन दोनों परिवेश को, परिवेशों को कि किस तरह का वहाँ का माहौल है और वहाँ का कृषि परिवेश कैसा है, उसके ऊपर में यहाँ पे एक क्वेश्चन बन जाता है, इंपॉर्टेंट रहता है, थोड़ा सा आप पढ़ लीजिएगा।
यहाँ पे दूसरा जो टॉपिक आता है हड़प्पा और मेसोपोटामिया का सिंचाई को लेकर आता है कि सिंचाई व्यवस्था किस प्रकार की थी, किस किस की, हड़प्पा की। तो हड़प्पा अपना कहाँ हो गया, अपना पाकिस्तान हिंदुस्तान का जो अपना बीच का सेंटर है, ठीक है, हड़प्पा सिंधु घाटी की सभ्यता वहाँ का, और मेसोपोटामिया आपका। दोनों की सिंचाई व्यवस्था के बारे में बात करते हैं तो हड़प्पा के अंदर में कई जगह पे साक्ष्य मिलते हैं जहाँ पे कुओं का निर्माण करवाया गया, स्नानागार थे बड़े बड़े, जहाँ पे नालियों का निर्माण बनाया जाता था, ठीक है। तो राजाओं द्वारा या फिर नदी का निर्माण, नहर का निर्माण, इस तरह के कई सारे प्रमाण मिलते हैं हड़प्पा के अंदर में। तो मेसोपोटामिया में किस तरह की व्यवस्था थी, तो इन दोनों की तुलनात्मक आधार पर, ठीक है, आपको यहाँ पे उनकी सिंचाई व्यवस्था को बताना है। तो मेनली ये जो दोनों टॉपिक है कृषि पर आधारित है, एक में कृषि व्यवस्था को बता रहा होता है, दूसरे में सिंचाई व्यवस्था जो कृषि के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है उसको बताता है, ठीक है। सिक्स चैप्टर में यही पढ़ना है। सेवेंथ चैप्टर की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आता है प्रौद्योगिकी आधार पर सामाजिक और आर्थिक मापदंड, ठीक है, कि किस तरह से आगे बढ़ा हमने, टेक्नोलॉजी को किस तरह अपनाया, तकनीक को किस तरह से अपनाया उस टाइम पर, उसके बारे में बात करते हैं। देखो मिस्र और हड़प्पा के अंदर में शहर योजना किस प्रकार की थी, यहाँ पे पहला क्वेश्चन बनता है शहर योजना को लेकर, किस किस के, तो हड़प्पा और मिस्र के। हड़प्पा का तो आपने शहर योजना अक्सर पढ़ा होगा, ठीक है। तो मिस्र की शहर योजना किस प्रकार की थी, राजा द्वारा किस प्रकार से मिस्र की शहर योजना का निर्माण करवाया गया था, ठीक है। यहाँ पे दोनों को कंपेयर करते हुए आपको दिखाना है, दोनों को कंपेयर कर सकते हो या फिर पहले हड़प्पा का दिखा दो फिर मिस्र का दिखा दो, आपको नंबर अच्छा खासा मिल जाता है। हड़प्पा की नगर योजना की बात करें तो नॉर्मली हड़प्पा का नगर योजना क्या है, समूह वर्गों के आधार पर विभाजित था। समूह वर्गों के आधार पर कहने का मतलब क्या, एक दुर्ग शहर था जो माना जाता था कि अधिकारी वर्ग के लिए होगा या उच्च वर्ग के लिए होगा या राजाओं के लिए होगा, ये माना जाता था। और दूसरा निचला वर्ग था, ठीक है, निचला शहर था जो निम्न वर्गों के लिए, मजदूरों के लिए या फिर जो छोटी जाति के लिए या जो भी जिस तरह का वहाँ पे वर्ण व्यवस्था होगी, वर्ग व्यवस्था होगी, उनके लिए बनाया गया था, ठीक है। तो इसके आधार पर विभाजित था। तो मिस्र के अंदर में किस प्रकार का था वो आप यहाँ पे बता सकते हो, ठीक है। यहाँ पे जो दूसरा टॉपिक आता है इसी चैप्टर के अंदर में, दूसरा टॉपिक आता है मिस्र और हड़प्पा की व्यापार नीति, व्यापार किस तरह से करते थे। देखो व्यापार के लिए अगर देखोगे हड़प्पा की नीति के अंदर में, तो हड़प्पा का व्यापार का विस्तार कई जगह पे मिलता है। जैसे हड़प्पा तो मेनली सिंधु घाटी की सभ्यता और पूरा मोहनजोदड़ो ये सब भी दूर तक था, पर हड़प्पा के व्यापार के साक्ष्य लोथल, कालीबंगन, ठीक है, हरियाणा, कई जगह पे ना जो भारत के क्षेत्र है, हरियाणा, मध्य प्रदेश, इन सब जगहों पे भी कई जगह पे साक्ष्य मिले हैं, पुरातात्विक आधार हैं, ठीक है, जिनके बेसिस पे हम कहते हैं कि हाँ यहाँ पर हड़प्पा के व्यापार का केंद्र रहा होगा, ठीक है। तो आपको उसी के आधार पर हड़प्पा का केंद्र, व्यापारिक केंद्र बताना है, व्यापारिक पद्धति बताना है कि किस तरह से होता था, और मिस्र का व्यापारिक पद्धति किस प्रकार का था, उन्होंने किस प्रकार से व्यापार का विस्तार किया, ठीक है। मिस्र के अंदर में व्यापार का विस्तार के लिए नील नदी भी बहुत ज़्यादा उपयोगी मानी गई, ठीक है, तो उसके आधार पर भी आपको वहाँ पे मिस्र की बताना है, ठीक है, समझ में आता है। एक तीसरा टॉपिक बनता है तांबे का उपयोग का, ठीक है, कि तांबे का उपयोग किस प्रकार से किया गया, ठीक है, तांबे का उपयोग कैसे रहा, विकसित कैसे हुआ। देखो पत्थर का बना रहे थे औजार, पत्थर से धीरे धीरे तांबे पे शिफ्ट हुए, तो किस तरह से विकास किया, किस तरह से विकसित हुए, उसको लेकर यहाँ पे तीसरा टॉपिक बनता है तांबे का उपयोग को लेकर, ठीक है, समझ में आता है। अब हम बात करते हैं दोस्तों आपका अगला चैप्टर आठवां चैप्टर के बारे में, लेखन और कलात्मक अभिव्यक्ति के बारे में। देखो लेखन कला हड़प्पा का किस प्रकार का था, लेखन कला किस प्रकार का है, लेखन कला होता क्या है, किस तरह से विकास हुआ, हड़प्पा का लेखन कला क्या है या मिस्र का लेखन कला क्या है, मेसोपोटामिया का लेखन कला क्या है, इसके बेसिस पे क्वेश्चन बनता है, ठीक है। किसी के ऊपर भी, भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ऑलमोस्ट सबका सेम ही थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करके बनता है। लेखन कला की बात करें तो किलाकार विधि से लिखा जाता था, मिट्टी के ऊपर ना, मिट्टी की स्लेटें जैसी बनाई जाती थी, उसके ऊपर किलाकार विधि से लेखन कला का उपयोग किया जाता था। अलग अलग तरह से चित्रकारी हो जाती थी, की जाती थी, जिसके अंदर में उनके कुल देवी देवताओं का मतलब चित्रों के आधार पर, वर्ण नहीं थे, शब्द नहीं थे, चित्रों के आधार पर ही लिखा जाता था। कई जगह पर धीरे धीरे विकसित हो रही थी, ठीक है। तो किस तरह से लेखन कला था वो आपको यहाँ पर बताना है। अगला जो चैप्टर हमारा आएगा चैप्टर नंबर नाइन, सामाजिक ढांचे की पुनः संरचना। अगर आप सामाजिक ढांचे की पुनः संरचना की बात करो तो मेसोपोटामिया और मिस्र की सामाजिक ढांचा किस प्रकार का था, यहाँ पे ये क्वेश्चन बनकर आता है कि मिस्र और मेसोपोटामिया की सामाजिक ढांचे को बताइए। टॉपिक इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा आप कर सकते हो, बता सकते हो और अच्छे नंबर मिल जाते हैं। इस चैप्टर के अंदर में देखोगे नॉर्मली तो जो आपका ये सेकंड टॉपिक था, सेकंड चैप्टर था, प्रौद्योगिकी के आधार पर सामाजिक मापदंड, जिसमें हम शहर के बारे में बात करते हैं कि शहर किस प्रकार से, शहर योजना, व्यापार नीति और तांबे का उपयोग, ये वाला चैप्टर इंपॉर्टेंट रहता है। इसके बेसिस पे आप एक बार तैयारी कीजिएगा, ठीक है। छठा और सातवां चैप्टर इस यूनिट के अंदर में मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। तो ये वीडियो दोस्तों यहीं तक है और आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं। अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो अपना थैंक्स ज़रूर दें यार, ठीक है। बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है आपके एक थैंक्स से और हम आगे मोटिवेट होते हैं कि और भी वीडियो हम बना सकें, आपके लिए हम वर्क कर सकें। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. अगर और भी वीडियो चाहिए तो कमेंट कीजिए, रिस्पॉन्स कीजिए, हम आगे आपके लिए वीडियो बना के डालते हैं फटाफट। Bye bye, take care, all the best.